गंगा जल ले लीजिए, ढक्कन खोलिए, हाथ में लीजिए और ये वीडियो देश के प्रधानमंत्री तक जाना चाहिए। और जब देखेंगे तो उनको एहसास हो जाएगा कि अब निषाद का बेटा का वोट बिकेगा नहीं। गंगा जल ले लीजिएगा।
आज की तारीख में चर्चा दो गठबंधनों की हो रही है, एक सत्ता पक्ष का गठबंधन है एनडीए और दूसरा है विपक्ष का गठबंधन इंडिया। आप अपने आप को कहाँ देखते हैं या किसके करीब देखते हैं?
नहीं देखिए, अभी फ़िलहाल मैं अपने मिशन पे निकला हूँ, एक निषाद आरक्षण संकल्प यात्रा पे निकला हूँ, जो पटना से 25 जुलाई को वीरांगना फूलन देवी जी के शहादत दिवस पे हमने निकाला है और ये 101 दिन तक यूपी, बिहार और झारखंड तीनों राज्य में चलेगी और 80 जिला को हम लोग कवर करेंगे। अभी हम अपने लोगों के बीच में जा रहे हैं। अभी बड़ा हमारे जो लड़ाई है निषाद समाज समाज को रिजर्वेशन का, एससी का दर्जा मिले, जो बंगाल में ऑलरेडी आरक्षण मिला हुआ है, दिल्ली में आरक्षण मिला हुआ है, लेकिन बिहार या झारखंड में या उत्तर प्रदेश में नहीं मिला है। तो इसके लिए हमारी लड़ाई है कि भाई जब देश एक है, संविधान एक है, तो फिर हमारे साथ भेदभाव क्यों हो रहा है? बिहार, बंगाल, उड़ीसा ये सब एक ही राज्य हुआ करता था। एक समुदाय, निषाद समुदाय को ही एक पार्ट को आरक्षण मिल रहा है, दूसरे पार्ट को नहीं मिल रहा है। इसके लिए लगातार नौ साल से मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ। भारत सरकार के संपर्क में रहा हमेशा, मोदी जी से भी इस विषय पे बात हुआ, गृह मंत्री जी से बात हुआ और हमेशा आश्वासन देते रहे कि हम करेंगे। तो इस बार हम लोग आर पार की लड़ाई में हैं और अभी हम लोग यात्रा के द्वारा हम अपनी ताकत को दिखा रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि मोदी जी के पास अभी समय है और नवंबर तक वो डिसीजन ले कि हम रिजर्वेशन के लिए, रिजर्वेशन अगर नहीं देते हैं तो फिर उस पर हम दूसरे विकल्प भी और सोचेंगे।
अभी जो शक्ति प्रदर्शन आपका चल रहा है उसका मकसद क्या है? जो बड़े धड़े हैं उनको प्रभावित करना या दबाव बनाकर के आरक्षण हासिल करना?
नहीं, निश्चित तौर पे एक हिसाब से कह सकते हैं कि दबाव बना के आरक्षण हासिल करना और संविधान के दायरे में मैं चाहता हूँ कि मेरा जेन्युइन मांग है और निश्चित चुनाव का समय है। एक तरफ मोदी जी को पुनः प्रधानमंत्री बनना है, हमें तो बनना नहीं है। हम तो चाहेंगे कि हमारे जो समाज का समस्या है वो दूर हो जाए। तो निश्चित तौर पे हम अब हमारे लोग अगर अपने इस समय में एक पैर पे खड़ा हो के और आप विरोध प्रकट कर दे केंद्र सरकार के प्रति कि भाई हमारा रिजर्वेशन दो, नहीं तो हम आपको नहीं सुनेंगे, आप आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, गठबंधन नहीं तो वोट नहीं का नारा लेके हम लोग ऑलरेडी निकले हैं। तो ये भारत सरकार को ही हम कह रहे हैं। तो निश्चित तौर पे हम इस जगह पे चाहेंगे कि मोदी जी, क्योंकि 134 लोकसभा सीट है तीन राज्य में, जिसमें कोई ऐसा लोकसभा नहीं है कि जहां हम पचास हज़ार से हम नीचे हैं। 60 लोकसभा ऐसे हैं जहां पे हम अगर साथ रहेंगे तो सात साठ लोकसभा इजीली चुनाव जीता जा सकता है एनडीए। अगर इंडिया के साथ रहेंगे तो इजीली इंडिया साठ सीट लोकसभा सीट जीत सकता है।
नीतीश सरकार ने बिहार में शुरुआत की है जातिगत जो सर्वे हो रहा है, उसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या इससे कोई फायदा निषाद जो है उनको मिलेगा?
निश्चित तौर पे इससे फ़ायदा होगा राज्य में या देश में। एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन ओबीसी का है, एससी एसटी का है और ये काफ़ी लंबे समय से देश में जाति का जनगणना नहीं हुआ और देश में जाति का जनगणना होना चाहिए ताकि सरकार को कोई भी पॉलिसी बनाने के लिए, ठोस निर्णय लेने के लिए उनके पास आसान होगा कि भाई किस जाति का क्या है और इसकी आर्थिक स्थिति क्या है। तो ये मांग हम लोगों का भी था। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को इस चीज़ के लिए मैं धन्यवाद दूंगा कि ये उन्होंने इस चीज़ को करा रहे हैं और बहुत सारा अड़चने हुआ, उसके बावजूद भी कोर्ट के द्वारा भी क्या क्लीन चिट मिल चुका है कि अभी वो होगा। अब मुझे लगता है देश में इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा।
बीजेपी से कैसे मोह भंग हुआ, आपको क्यों लगा कि अब आपको अलग होना चाहिए, और अभी आपकी क्या स्थिति है? अगर आपको अभी मौका मिले दोनों में से कोई गठबंधन ज्वाइन करने का, तो किस में जाएंगे?
नहीं, अभी तो फिलहाल हम रिजर्वेशन के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि मोदी जी करें। अब मोदी जी करेंगे तो निश्चित तौर पे उनके बारे में हम सोचेंगे। यदि अगर वो नहीं करते हैं तो निश्चित तौर पे हम चाहेंगे कि हमारा तो सबसे बड़ा दुश्मन है। देखिए, हमारे हमने पचहत्तर साल के बाद पहली बार बिहार में एक फिशरमैन कम्युनिटी, मल्लाह जाति के लोग अपने मेहनत के दम पे, परिश्रम के दम पे बिहार में अपनी पॉलिटिकल पार्टी हैसियत बनाया और चार विधायक बनाया और भाजपा वाले ने चारों विधायक को खरीद लिया, अपने में मिला लिया। हम पहली बार मंत्री बने अपने दम पर, हम अपने राज्य में अपने लोगों के लिए कुछ काम कर रहे थे, हमें मंत्रिमंडल से बाहर कर दिया। तो इतने सारे जख्म भारतीय जनता पार्टी दिए हैं, तो उसके बावजूद भी मैं भूलने के लिए तैयार हूँ कि ये रिजर्वेशन कर दीजिए। और रिजर्वेशन अगर नहीं करते हैं तो एक तो आपका दायित्व बनता है कि भारत में आप सरकार हैं तो आपको काम है करना और आप नहीं कर रहे हैं तो भी आप हमारे समाज का गुनहगार हैं। और हमारे जैसे पार्टी को जब इतना संघर्ष के बदौलत हमने पार्टी खड़ा किया, उस पार्टी को भी आपने ख़त्म कर दिया, तो ये भी कहीं ना कहीं समाज में काफ़ी रोष है। तो निश्चित तौर पे उनके साथ तो हम सौ बार सोचेंगे कि उनके साथ जाने के लिए। रहा इंडिया, तो इंडिया में भी मतलब बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं कि उनको स्पष्ट करना पड़ेगा कि आज मैं मेहनत करके उनको मैं चुनाव जिता के आगे ले आऊँ और कल पता चला वो भी हमारे रिजर्वेशन पे काम नहीं करेंगे। तो उस इस पहलू पे भी हमें सोचना है। अभी फ़िलहाल हम किसी किसी बॉल में ना जाके, किसी के तरफदारी ना करके हम एक ही नियंत्रण में रहे कि मोदी जी हमारी बात को माने और रिजर्वेशन लागू करें।
भरोसे की थोड़ी कमी है, आप संकल्प करा रहे हैं, कस्में खिला रहे हैं लोगों से कि वो आपकी पार्टी या उनके सिद्धांतों के साथ जुड़े रहें, क्या वजह है इसकी?
नहीं नहीं, निश्चित तौर पे देखिए, क्या अभी जो हमने पिछले आठ नौ साल से इस समुदाय के बीच में हमने काम किया है और हमें इस पर पूरा भरोसा है, इनको भी मेरे ऊपर पूरा भरोसा है। और इसमें हमने तीन तीन बार राज्य में हम उपचुनाव हुआ और हम तीन तीन बार राज्य में उपचुनाव में लड़कर हमारे जितने आधार वोट है उससे ज़्यादा हम प्राप्त किए, चाहे वो सिमरी बख्तियारपुर में हो पच्चीस हज़ार वोट हमने लाया, कुरन अभी बोछा में हमने लड़ा वहाँ पे तीस हज़ार वोट लाया और एनडीए के पास पैंतालीस हज़ार वोट आया। तो हम किसी से कम नहीं है। हमारे समुदाय के बीच में अगर भाजपा वोट मांगने के लिए जाते तो उसको गाँव से खदेड़ देता है, उसको गाँव में बैठने के लिए नहीं दिया जाता है। तो हमारे लोगों पर पूरा भरोसा है, लेकिन भाजपा के पास एक और ताकत है और बड़े लोगों के पास एक जो हमेशा सोच होता है कि चुनाव के टाइम में गरीब आदमी को जो होता है कुछ खिला पिला के कुछ पैसा दे के वोट लेने का हमेशा उनका ट्रेंड रहा है। तो इस बार ये भी ट्रेंड को मैं चाहता हूँ कि तोड़ दे और उसका भरम भी तोड़ दे कि आप ये मत सोचना कि आपके पास सौ करोड़ रुपया है और पैसा बांट के आप चुनाव जीत लोगे। और उस समय में निश्चित तौर पे दस बीस हज़ार रुपया देख के कोई लालच में आके गरीब आदमी है तो अपने ईमान को बेच देते हैं वोट के नाम पे। तो हम ये भी सुनिश्चित करना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आप एक बार आपको अपना दस हज़ार रुपया लेने से पहले अपने बच्चे के भविष्य के बारे में सोचिएगा और गंगा जल जो हाथ में लेके संकल्प किया था कि अपने समाज के हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ेंगे, अपने बच्चे को आगे बढ़ाएंगे, एक रोटी कम खाएंगे, बच्चे को पढ़ाएंगे, पार्टी के साथ रहेंगे, पार्टी के निर्णय के साथ रहेंगे, तो दस हज़ार रुपया लेने से पहले एक सौ बार वो सोचेंगे। और मुझे पूरा भरोसा है कि निषाद, एक भी निषाद जो संकल्प लिए हैं वो दस हज़ार रुपया क्या दस लाख रुपया भी देंगे तो वो अपना वोट को बेचने वाले नहीं हैं। अपने समाज के आने वाले समय में जनरेशन के लिए हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ेंगे।
अभी की स्थिति में अगर आपसे पूछा जाए 2024 में आप क्या देखते हैं? दो बड़े घटक हैं, एक सत्ता पक्ष है, एक विपक्ष है इंडिया का। आपको क्या लगता है क्या परिणाम हो सकता है ऐसी स्थिति में बिहार में?
बिहार में तो बहुत बुरा होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए खास करके, क्योंकि नीतीश कुमार जी के जाने के बाद अगर एक लाख वोट अगर इधर से उधर गया तो भारतीय जनता पार्टी का दो लाख का नुकसान होगा, क्योंकि जो इनके पास था वो उधर चला गया इंडिया में, और इंडिया में जाने के बाद वो एक लाख के इसके लिए दो लाख का नुकसान होगा। तो भाजपा के लिए बहुत बुरा हाल है। और भाजपा को अगर बिहार में अगर कम बैक करना है, जीतना नहीं है, कम बैक करना है, तो उनको जितने भी पार्ट जो उनके पुराने सहयोगी रहे हैं या जो उनके साथ कभी काम किए हैं, ऐसे लोगों को उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
लेकिन कई ऐसे प्लेयर भी तो हैं, असदुद्दीन ओवैसी की बात करें या आप हैं एक प्लेयर, इसके अलावा भी कई पप्पू यादव हैं, वो भी अपनी जॉब को लेकर के काफ़ी ज़्यादा फील्ड पर दिखते हैं, तो ये भी तो नुकसान पहुंचा सकते हैं महागठबंधन को। एकदम स्ट्रेट आप जिस तरह से कह रहे हैं कि बीजेपी को ही नुकसान होगा।
नहीं, महागठबंधन को नुकसान करने के लिए ऐसे राज्य में कोई पार्टी नहीं है। ओवैसी जी भी हैं, वो इस बार जो पिछले बार जो कुछ वोट उनको प्राप्त हो गया सीमांचल में, इस बार उनको वो वोट प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि खास करके अल्पसंख्यक समाज का जो मुस्लिम भाई है वो काफ़ी गंभीर है अपने वोट के प्रति, और वो वोट अभी चौबीस के समय में तो एक भी वोट खराब नहीं करेंगे। हाँ, स्टेट इलेक्शन में थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता कैंडिडेट वाइज, लेकिन नेशनल वाइज जब दिल्ली की बात आएगा तो वहाँ पे निश्चित तौर पे वो एकदम मजबूती से वो महागठबंधन के साथ रहेंगे। और वो ऐसे जगह पे जहाँ पे पूर्वांचल सीमांचल है, जहाँ पे 74 परसेंट मुस्लिम आबादी है, वहाँ पे अगर पाँच परसेंट वोट भी अगर ले आएंगे तो काफ़ी कोई फर्क नहीं पड़ता महागठबंधन को। तीन चार जिला ऐसा है जहाँ पे वोट ही बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे कोई बहुत बड़ा असर नहीं होगा। तो महागठबंधन को कोई भी एंगल से चुनौती नहीं होगा। रहा कि पप्पू यादव है तो वो भी एक लालू जी है, तेजस्वी प्रसाद यादव जी लीडरशिप ऑलरेडी ले चुके हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि, और राज्य के हर एक व्यक्ति को लगता है कि भाई पप्पू यादव क्या है, हर किसी को पता है, तो वहाँ पे वोट ना भी कोई ये डाइवर्ट नहीं होगा। रहा कि मांझी जी है, तो मांझी जी का वोट पे, मांझी जी को वहाँ के वोट के साथ आपको जाके ट्यूनिंग करना पड़ेगा, उनसे लेना पड़ेगा। वो उनमें वो सामर्थ्य नहीं है कि वो सामने से जाके बूथ पे जाके वोट दिला गिरा दे। तो ऐसी बात है। और बीजेपी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है बिहार में।
आपका पत्ता कब खुलेगा? नवंबर तक?
हाँ, नवंबर तक तो यात्रा ही रहेगा और यात्रा के बाद फिर पत्ता खोलेंगे। और दबाव तो निश्चित तौर पे हम तो चाहते हैं कि काम बने, क्योंकि मोदी जी को ही काम करना है, केंद्र सरकार को करना है, भाजपा को ही करना है, तो हमारा तो दबाव उन्हीं पे होगा। राहुल गांधी पे हम दबाव डाल के हम क्या कर सकते हैं? राहुल गांधी जी तो अभी देश में प्रधानमंत्री है नहीं, वो जब बनेंगे इंडिया के तरफ से, जब प्रधानमंत्री जब बनेंगे तब वो करेंगे। अभी तो हमारा यही है कि कल करेंगे, उस पर ज़्यादा फोकस करने से अच्छा आज करें रहे हैं उन पर ज़्यादा फोकस रखा जाए।